PM Svanidhi Scheme को लेकर क्वेश्चन पूछा है कि बताएं इसमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है it was launched by Ministry of Housing and Urban Affairs. Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा PM Svanidhi Scheme जो है इसको लॉन्च किया गया है। Only scheduled commercial banks are allowed to provide loans under this scheme. तो यहाँ पे जो आपके SCBs है, that is scheduled commercial banks है, वही इसके अंदर लोन्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। सोचिए इसके बारे में, फिर PM Svanidhi के बारे में हमारा डिस्कशन शुरू होगा। चलिए, तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपको स्कीम के बारे में बताता हूँ, इसकी फुल फॉर्म जानना जरूरी है, अदरवाइज यहाँ पे समझ में नहीं आएगा स्कीम किस चीज को लेकर। देखिए, एग्जाम में फुल फॉर्म नहीं आएगी, एग्जाम में तो पीएम स्वनिधि ही लिखा हुआ आएगा, तभी मैं कह रहा हूं कि बिल्कुल अच्छे से आपको फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए ताकि आप रिकॉग्नाइज कर पाए कि ये जो स्कीम है स्ट्रीट वेंडर्स के लिए, स्ट्रीट पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, क्योंकि जब आपको फुल फॉर्म पता होगी तो कहीं ना कहीं आप एक अंदाजा लगा पाएंगे, एक आप कह सकते हैं गेस कर पाएंगे कि ये किस चीज को लेकर होगी। तो यहां पर दस हजार रुपए की वर्किंग कैपिटल जो है वो देने की बात करी जा रही है स्ट्रीट वेंडर्स को, ताकि अपने काम को वो अच्छे से चला सके। और ये जो दस हजार रुपए दिए भी जा रहे हैं काफी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिए जा रहे हैं। अभी तक क्या होता था, जब शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स या फिर दूसरे बैंक्स इस तरीके की वर्किंग कैपिटल प्रोवाइड नहीं करते थे, जो स्ट्रीट वेंडर्स हुआ करते थे वो प्राइवेट एरिया से जाकर या फिर किसी इंडिविजुअल से जाके पैसा लेते थे और वहां पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता था वो काफी ज्यादा उनसे चार्ज किया जाता था, इवन बीस तीस परसेंट तक भी उनसे चार्ज किया जाता था। और यहीं पे ही पूरे के पूरे डेट ट्रैप के अंदर वो फंस जाते थे, क्योंकि इतना ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट देना उनके लिए नामुमकिन हो जाता था। तो ये चीज जो है वो ध्यान रखिएगा। शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स के अलावा रीजनल रूरल बैंक्स हो, सेल्फ हेल्प ग्रुप के जो बैंक्स होते हैं वो हो, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हो, कोऑपरेटिव बैंक्स हो, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज हो, उनके द्वारा भी इस स्कीम के अंदर जो लोन है वो दिया जाता है। So it is not only confined to scheduled commercial bank, that is the most important thing, याद रखिएगा। फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो yes, Ministry of Housing and Urban Affairs की स्कीम है। आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. ध्यान रखिए।